आप सभी को नमस्कार। स्वागत है आपका Punarjan Ayurveda चैनल में। आज के वीडियो में हम बात करेंगे high blood pressure के बारे में और कुछ आयुर्वेदिक उपचारों के बारे में जिसे इसे ठीक किया जा सकता है। हमारे शरीर के अंदर जो नसों में खून दौड़ता है और उसे शरीर में चारों ओर पहुंचाने के लिए जो प्रेशर इस्तेमाल होता है उसे हम blood pressure कहते हैं। एलोपैथी में जब ये blood pressure ऊपर चढ़ता है तो इसे high blood pressure या फिर hypertension कहते हैं। आमतौर पर blood pressure की जांच डॉक्टर सिस्टोलिक और डायस्टोलिक प्रेशर की जांच के बाद किया करते हैं और यही तरीका पूरे विश्व में इस्तेमाल होता है। blood pressure रीडिंग के बारे में अगर बात करें तो वो है 120 बाई 80 mmHg, जिसमें नंबर 120 सिस्टोलिक प्रेशर को दर्शाता है, जबकि 80 नंबर डायस्टोलिक प्रेशर को दर्शाता है। इसके बाद आमतौर पर जब blood pressure की रीडिंग 120 से ज्यादा आती है तो उससे high blood pressure कहा जाता है, जबकि वहीं अगर 120 से नीचे आती है तो उसे नॉर्मल रेंज में कहा जा सकता है। वैसे ही प्रेशर अगर 80 से नीचे पाया जाए तो इसे हम लो blood pressure या फिर हाइपोटेंशन कह सकते हैं। अगर high blood pressure की सही तरीके से जांच ना की जाए या पता ना लगाया जाए तो ये काफी गंभीर रूप ले सकता है, जैसे कि हार्ट अटैक्स, स्ट्रोक्स या फिर कई सारी जानलेवा बीमारियां। जैसा कि मैंने बताया कि कुछ केसेस में ये जानलेवा साबित हो सकता है, इसीलिए high blood pressure को मेडिकल क्षेत्र की दुनिया में साइलेंट किलर के तौर पर भी जाना जाता है। आज टेक्नोलॉजी इतनी एडवांस हो चुकी है कि कई सारे डिवाइसेस मौजूद हैं जिनकी मदद से आप hypertension, डायबिटीज या फिर थायराइड की जांच घर पर ही कर पाएंगे। इनमें से blood pressure की जांच स्टेथोस्कोप से भी हो सकती है। इसके अलावा sphygmomanometer, heart rate assessment, pulse rate, heart rate assessment, electrocardiogram और भी कई सारे हैं। आज के इस दौर में मेडिकल प्रोफेशनल्स ने कई सारे प्रयास किए हैं ताकि hypertension पे उन्हें और अच्छी उपलब्धि मिल पाए। अब अगर बात करें hypertension के इलाज की तो हमारे पास कई सारे तरीके मौजूद हैं, जैसे कि calcium channel blockers, anti hypertensive medications और एंजियोटेंसिन कन्वर्टिंग आज के समय में मौजूद है। लेकिन जो खर्च इसके इलाज में आता है वो कहीं ना कहीं लोगों को मजबूर करता है कि वो इसे नजरअंदाज करें, जबकि ये नजरअंदाज करना भविष्य में किसी भी इंसान के लिए जानलेवा साबित हो सकता है। तो क्या यह संभव है कि blood pressure ka ilaj कम से कम पैसों में आसानी से हो पाए? जी हाँ, बिल्कुल। प्राचीन आयुर्वेदिक तरीकों से यह बहुत ही आसानी से संभव है। ayurveda में high blood pressure की कंडीशन को आश्रुकवात कहा जाता है और इसके इलाज के लिए ayurveda में कई तरह के चूर्ण मौजूद हैं जिन्हें पाउडर फॉर्म में बनाया जाता है कई सारी जड़ी बूटियों की मदद से, जिसकी वजह से high blood pressure पर आसानी से काबू पाया जा सकता है। सबसे पहले अगर बात करें तो अश्वगंधा चूर्ण high blood pressure को कंट्रोल करने में काफी ज्यादा लाभकारी है और इस चूर्ण को अगर बनाना हो तो हम इसे आसानी से घर पर बना सकते हैं। इसके लिए अश्वगंधा की जड़ों को कूट लें, जिसे हम पेनेरू गद्दा कहते हैं। इसके बाद अर्जुन के पेड़ की छाल, जिसे हम तेलामादी कहते हैं, और गोक्षुरा, जिसे हम पलेरू कहते हैं, बराबर मात्रा में ले लें और अब इसे तीन ग्लास पानी में इसे धीमी आंच पर अच्छी तरह से उबालें और जब यह जलकर आधा हो जाए तो इसे हल्का गुनगुना होने दें।
और उसके बाद इसका चाय की तरह सेवन करें। सिर्फ 50 एमएल भी अगर आप सुबह और शाम को इसका सेवन करते हैं तो इसमें क्षमता है कि आपके high blood pressure को कंट्रोल कर देगा और अगर नियमित तौर पर इसका इस्तेमाल करते रहें तो ये आपको ठीक भी कर देगा। लेकिन आपको ध्यान रखना है कि इसका इस्तेमाल आपको ताज़ा बनाकर ही करना है ताकि इसका असर ज्यादा बेहतर हो सके। तो आज हमने जाना high blood pressure के बारे में और आयुर्वेदिक उपचारों के बारे में जो घर पर काफी ज्यादा असरदार है। ऐसी ही जानकारी के साथ मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।